Hello friends, welcome back to Sunday reply box. आज है संडे और हम हाजिर हैं आपके कमेंट्स के रिप्लाई लेकर। वीडियो में एंड तक बने रहें। वीडियो अगर आप लोगों को अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे एक लाइक कर देना, साथ ही हमारे channel को भी सब्सक्राइब जरूर कर लेना। चलिए बढ़ते हैं वीडियो में आगे और देख लेते हैं सबसे पहला कमेंट्स जिसका हमने रिप्लाई देना है। और हमारा आज का sundayreplybox का फर्स्ट कमेंट है देवा प्रिया बसक की तरफ से। इनका कहना है समटाइम्स मेरा rabbit बहुत ज़्यादा जंप करता है और बहुत तेज़ी से इधर-उधर दौड़ता है। So what is the reason, please tell me. तो khargosh जब भी इधर-उधर ज़ोर-ज़ोर से हवा में उछलते कूदते हैं उसे khargosh का बिंकी जूमी करना कहते हैं। khargosh बिंकी जूमी तब करते हैं जब वो बहुत ज़्यादा हैप्पी होते हैं। तो टेंशन ना लें, जब आपका khargosh ऐसे करे तो आप समझ जाएं कि आपका rabbit बहुत ज़्यादा हैप्पी है। अगला कमेंट क्या है, ये है एनीस क्राफ्ट की तरफ से। इनका कहना है मैम मैं अपने rabbit को कहीं से लाई हूँ, चार मंथ हुए हैं पाए हुए, वो पहले से ही प्रेग्नेंट थी और वो पहले दो बेबी दे चुकी है। अभी हमारे घर में कोई मेल rabbit नहीं है और कुछ दिनों से उसके बिहेवियर से लग रहा है कि वो प्रेग्नेंट है, क्या ये पॉसिबल है, प्लीज़ रिप्लाई मी। तो ऐसा पॉसिबल नहीं होता है, बिना नर khargosh के mada khargosh बच्चों को जन्म नहीं देती है। ये जो हरकतें आप बता रहे हैं ये mada khargosh कभी-कभी फॉल्स प्रेगनेंसी में भी करती है। rabbit में फॉल्स प्रेगनेंसी क्या होती है ये आप यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं। वैसे मैंने भी इस टॉपिक पर वीडियो बनाई हुई है। अगला कमेंट है सुभाष पौडेल की तरफ से। इनका कहना है जंगली rabbits and domestic rabbits meeting करते हैं क्या? तो ऐसा हो सकता है, अगर दोनों की बॉन्डिंग अच्छी हो जाए तो ऐसा हो सकता है। चलिए बढ़ते हैं अगले कमेंट्स की तरफ। ये क्या है, बत्सल देवानगन ने इनका कहना है मेरा rabbit दिन भर बेड के नीचे ही रहता है। तो ये khargosh में नेचुरल होता है। जब भी khargosh को नया नया अडॉप्ट किया जाता है तो उस समय भी khargosh ज़्यादातर छिपकर बैठने की कोशिश करते हैं। आप टेंशन ना लें, धीरे धीरे आपका khargosh आपसे बॉन्ड हो जाएगा, फिर वो ज़्यादा से ज़्यादा आपके पास ही रहेगा। बस अपने khargosh को बेवजह तंग ना करें। अगला कमेंट क्या है, कायनात मारूफ सरदार ने। इनका कहना है तुलसी और जैक फ्रूट के पत्ते दे सकते हैं क्या? तो जी बिल्कुल दे सकते हैं, ये पत्ते khargosh के लिए बिल्कुल सेफ हैं। अगला जो कमेंट क्या है ये क्या है, लाइक नास्तियास फ्रेंड जवेरिया की तरफ से। इनका कहना है मैम rabbit के बेबीज़ को रात के वक्त इनकी माँ के पास रखें या नहीं, please reply Sunday comment box. तो अगर आपकी mada khargosh बच्चों को प्रॉपर टाइम से दूध पिला रही है तो आप बच्चों को माँ के पास रख सकते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन अगर आप बच्चों को माँ को पकड़कर दूध पिला रहे हैं तो बच्चों को माँ के पास बिल्कुल ना रखें, ये सेफ नहीं होगा।
बढ़ते हैं अगले कमेंट की तरफ, जो क्या है श्रद्धा जैनिल सुराना की तरफ से। इनका कहना है मिष्टी कौन सा पत्ता खा रही है, क्या आप बताएंगी? तो इस क्वेश्चन का आंसर मैं कई बार दे चुकी हूँ। मैं मिष्टी को गूलर का पत्ता खिलाती हूँ। हमारे घर के पास एक पार्क है, वहाँ बहुत ही ईजिली मिल जाता है और ये khargosh के लिए बिल्कुल सेफ़ है। गूलर को आप गूगल पर सर्च कर सकते हैं, आपको मिल जाएगा। अगला जो कमेंट क्या है ये है ए टी ए राम जी भाई की तरफ से। इनका कहना है hi ma'am, please tell me, मेरे rabbit का फूड एक्सपायर्ड हो गया है तो क्या हम उसको खाने को दे सकते हैं? क्या उससे उसको कोई प्रॉब्लम तो नहीं होगी? Please help me ma'am. तो अगर khargosh के पैलेट्स एक्सपायर्ड हो गए हैं तो आप अपने khargosh को एक्सपायर्ड फूड ना खिलाएं, ये khargosh के लिए हार्मफुल हो सकते हैं। बढ़ते हैं अगले कमेंट्स की तरफ, जो क्या है आदित्य यादव जी ने। इनका कहना है मूली के पत्ते से खुजली नहीं होती क्या khargosh को? कोई कह रहा था कि इससे खुजली होती है। तो khargosh को मूली के पत्ते खाने से कोई खुजली नहीं होती है। ये khargosh के लिए बिल्कुल सेफ़ है, बट लिटिल अमाउंट में ही खिलाएं, बहुत ज़्यादा ना खिलाएं। बढ़ते हैं अगले कमेंट की तरफ, जो क्या है प्राइम एलटीडी की तरफ से। इनका कहना है rabbit के लिए रिजका grass हार्मफुल तो नहीं है ना? तो khargosh के लिए रिजका grass बिल्कुल हार्मफुल नहीं है, ये khargosh के लिए एकदम सेफ़ है। रिजका grass को अल्फाल्फा grass भी कहते हैं और ये grass khargosh के ग्रोइंग एज में बहुत अच्छा काम करती है। आप वो टेंशन फ्री होकर ये घास अपने rabbit को खिला सकते हैं। अगला जो कमेंट है ये है सोनी भगत की तरफ से। इनका कहना है दी मेरा rabbit एक मंथ पहले बच्चा दी थी, कल रात को फिर बच्चे दिए थी पाँच, आज फिर अपने बाल नोच रही है, प्लीज़ क्या करूं, रिप्लाई प्लीज़ दी, बाल नोच के अपना शरीर ख़राब कर ली है। तो सबसे पहले तो मैं आपको ये कहना चाहूँगी कि इतनी जल्दी mada khargosh से बार-बार बच्चे लेना सेफ़ नहीं होता है और यही रीज़न है कि आपकी mada khargosh बहुत ज़्यादा परेशान हो चुकी है इतनी जल्दी दोबारा बच्चे देने के बाद, क्योंकि हो सकता है कि उसको कुछ फिजिकल कमजोरी हो गई हो तो इसलिए वो ऐसा कर रही है। चौबीस घंटे में आपकी mada khargosh नॉर्मल हो जाएगी। बस आगे से ध्यान रखें कि mada khargosh से इतनी जल्दी जल्दी बच्चे ना लें। बढ़ते हैं अगले कमेंट की तरफ, जो किया है ए टू जेड नॉलेज की तरफ से। इनका कहना है मैम आप यूट्यूब से कितना मनी अर्न कर लेते हो, प्लीज़ रिप्लाई। तो अभी आप लोगों के साथ की मुझे बहुत ज़्यादा नीड है, अभी मैं सिर्फ स्ट्रगल कर रही हूँ। वैसे यूट्यूब का एक रूल है कि यूट्यूब की जो अर्निंग होती है वो हम एक्यूरेट नहीं बता सकते, तो अभी आप इतना जान लीजिए कि यूट्यूब से अभी मुझे इतनी ही अर्निंग हो रही है कि मैं अपने मकान का रेंट भी नहीं निकाल सकती। बस आप लोग अपना साथ बनाए रखें। चलिए बढ़ते हैं अगले कमेंट की तरफ, जो क्या है स्वरित जी ने। इनका कहना है दिवाली आने वाली है और मेरे यहाँ पे तो कुछ लोगों ने पटाखे भी फोड़ने शुरू कर दिए हैं, तो हम दिवाली में रैबिट को सेफ कैसे रखें, क्योंकि मेरा रैबिट बहुत डरपोक है, क्या पता उसे स्ट्रोक आ जाए, इसलिए मैम प्लीज़ मेरा क्वेश्चन लेना। तो आपका सोचना एकदम सही है, बहुत तेज़ आवाज़ों से khargosh डर जाते हैं। khargosh बहुत ही ज़्यादा नाजुक जानवर होते हैं, इसलिए khargosh को हार्ट अटैक आने के भी चांस होते हैं। तो khargosh को दिवाली के पटाखों से कैसे सेफ रखें, इसके ऊपर मैं कल एक सेपरेट वीडियो लेकर आ रही हूँ, आप वो वीडियो ज़रूर देखें और अपने khargosh को सेफ रखें। बढ़ते हैं अगले कमेंट की तरफ, जो क्या है शालू जी ने। इनका कहना है हाय मैम, मेरे टू रैबिट्स हैं, दोनों मेल हैं, टू एंड थ्री मंथ्स के। जो बड़ा है वो उसके साथ मीटिंग करने को तैयार करता है एवरी टाइम, तो मैं क्या करूं, उन्हें ज़्यादा देर दूर भी नहीं रख सकती क्योंकि घर छोटा है और छोटा वाला रैबिट काफ़ी वीक भी है, तो मैं क्या करूं, प्लीज़ प्लीज़ रिप्लाई। तो आपकी प्रॉब्लम के दो सॉल्यूशन हैं। एक तो कि आप अपने रैबिट्स को न्यूटर्ड करा लें, ये एक छोटी सी सर्जरी होती है। इस सर्जरी के बाद रैबिट्स एकदम शांत हो जाते हैं, एक दूसरे से फाइट करना, मीटिंग करना, ये सारी हरकतें छोड़ देते हैं। और दूसरा सॉल्यूशन यही है कि आप दोनों को सेपरेट रखें, साथ में ना रखें। रैबिट में न्यूटर्ड सर्जरी क्या होती है, आप ये मेरे चैनल पर भी जाकर चेकआउट कर सकते हैं। यूट्यूब पर भी आपको इसकी कई वीडियोस मिल सकती हैं। तो फ्रेंड्स, आज के Sunday replybox में इतना ही। मिलते हैं अगले sundayreplybox में कुछ नए कमेंट्स के साथ।